दोस्तों, आज हम उन अभिनेत्रियों के बारे में बात करने जा रहे हैं जो प्रभावी की दुनिया में तो काफ़ी मशहूर हैं ही, साथ ही साथ अपने बेमेल पार्टनर को भी लेकर हमेशा सुर्खियों में बनी रहती हैं। इनमें से कई अभिनेत्रियाँ तो फ्रैंक अपने पति के साथ स्पॉट रहती हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी हैं जो अपने निजी ज़िंदगी को काफ़ी निजी रखती हैं। जैसे में फ़र्स्ट नंबर है हमारा जूही चावला। जूही चावला जय मेहता को तो आप जानते ही होंगे। जूही चावला और जय मेहता इस लिस्ट में सबसे पहले नंबर पे आते हैं। बॉलीवुड की मशहूर एक्ट्रेस जूही चावला और जय मेहता का जूही ने उन्नीस सौ पंचानवे में एक बिजनेसमैन से शादी की थी। वास्तविक नाम जय मेहता है। इन दोनों की उम्र में भी छः साल का फासला है। जय देखने में अब काफ़ी बूढ़े हो गए, लेकिन जूही की खूबसूरती आज भी बरकरार है। अगले नंबर पे आती हैं हमारी देवोलीना भट्टाचार्य जी और शहनवाज शेख। जी हाँ दोस्तों, टीवी की मशहूर देवोलीना भट्टाचार्य जी ने जब से अपने बॉयफ्रेंड शहनवाज से शादी रचाई है, तब से सोशल मीडिया पर दिलचस्पी लगातार ट्रोल कर रही हैं। एक्ट्रेस और देवोलीना भट्ट भट्टाचार्य जी शहनवाज की पार्टनरशिप को बेमेल बता रहे हैं। हमारे अगले नंबर पे है महालक्ष्मी रविंद्र चंद्रशेखरन। जी हाँ दोस्तों, इस लिस्ट में कुछ ही दिन पहले ही दक्षिण की मशहूर अभिनेत्री महालक्ष्मी का नाम भी जुड़ गया है, जिनकी उनकी लाइफ एक्टिंग के कारण हमेशा ट्रोल किया जा रहा है। महालक्ष्मी ने जब रविंद्र चंद्रशेखरन से शादी रचाई है, तब लोग इस जोड़ी को बेमेल बताते हैं, लेकिन ये जोड़ी अपनी ज़िंदगी में बेहद खुश है और ट्रोल्स की बातों पर जरा भी नहीं ध्यान देते हैं। हमारे अगले नंबर पे हैं भूमिका चावला और भरत ठाकुर। जी हाँ दोस्तों, बॉलीवुड की मशहूर एक्ट्रेस भूमिका चावला अपने पति भरत ठाकुर के साथ बेहद सुखद जीवन बिता रही हैं, लेकिन उन्हें भी अपने पति की वजह से कई बार ट्रोल किया गया है। उन्होंने इंडस्ट्री से हटकर अपनी लाइफ पार्टनर चुनी चुनी। भूमिका ने वर्ष 2007 में एक योगी टीचर से शादी की। वास्तविक नाम भरत ठाकुर। बता दें, भूमिका और भरत की उम्र में छः साल का ही महज फासला है। हमारे अगले नंबर पे आते हैं फराह खान और शिरीष कुंदर। जी हाँ दोस्तों, फराह खान बॉलीवुड की मशहूर अदाकारा, एक्ट्रेस, राइटर और कोरियोग्राफर हैं। उनका नाम इंडस्ट्री में काफ़ी लोकप्रिय है। फराह खान ने अपने छः साल के छोटे शिरीष कुंदर के साथ शादी रचाई थी। हालाँकि दोनों की लाइफ काफ़ी अच्छी चल रही है, लेकिन उनकी डोली को भी सोशल मीडिया पर बेमेल कहते हुए कई बार ट्रोल किया गया है। बता दें, फराह खान और शिरीष कुंदर साल 2004 में शादी की थी उन्होंने। धन्यवाद हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए। लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करना ना भूलें। हम आपको ऐसे ही नए नए अपडेट देते रहेंगे। धन्यवाद।